गर्मिया शुरू हो चुकी है मौसम में गर्मी अधिक बढ़ने लगी है ऐसे में गर्मियों से होने वाली बिमारियों के खत्रा भी मंड़ाने लगा है आम तोर पर हीट वेव चलने पर हीट स्ट्रोक का अधिक रहता है कई बार लोग स्ट्रोक की चपेट में आ जाते हैं जिससे जी मचलाना, सरदर्द, उल्टी, डाइरिया जैसी शिकायतें देखने मिलती हैं बढ़े हो या बच्चे कोई भी हीट वेव से परिशान हो सकता है, ऐसे मैं जानने की जरूत है कि हीट वेव से किस तरह बचाव किया जा सकता है, इसके लिए कुछ सावदानी बरतने की सला दी गई है, तो यह पानी आपका साफ होना चाहिए, प्रिफरिबली मतलब ऐसे ब करिए, गर्मियों में भी सीजन में बॉइल पानी और बॉइल करके ठंडा फिर पानी फिर नॉर्मल पिलाई, बहुत अधा ठंडा पानी भी नहीं पिलाना है, मौसम बदल रहा है, तो उसमें और खांसी जुकाम लगने के चांट से जादा बढ़ जाते है, तो क्या कहते है आने वाले दिनों में गर्म हवाएं चलना शुरू हो जाएंगी, जरा सी ला परवाई पर तप्तिक गर्मी भरी पड़ सकती है, ऐसे में रेगुलर डाइट में नारियल पानी शामिल करना चाहिए बच्चे आम तोर पर पानी कम पीते हैं, उन्हें नारियल पानी फायदा कर सकता है, नारियल पानी में कई जरूरी एंजाइम्स, खनीज और विटामिन्स होते हैं, उन्हें ये फायदा कर सकता है C News के लिए लक्षमी रास सिंग की रिपोर्ट